नमस्कार विद्यार्थी मित्रों, ऑनलाइन शिक्षण કાર્યમાં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે। आज हम काव्य तीन पुरानी चीज़ों के पक्ष में पढ़ेंगे। इस काव्य के लेखक है राजेश जोशी। कवि का परिचय। राजेश जोशी कवि का जन्म सन 1946 में हुआ था। प्रगतिशील विचारधारा के कवि राजेश जोशी का जन्म मध्य प्रदेश के नरसिंहगढ़ जिले में हुआ। उन्होंने शिक्षा पूरी करने पर पत्रकारिता शुरू की और कुछ सालों तक अध्यापन किया। बैंक में नौकरी की और अब स्वतंत्र लेखन कर रहे हैं। अपने भावों और विचारों को व्यक्त करने के लिए कविता के अलावा कहानियाँ, नाटक, लेख, टिप्पणियाँ आदि पर कलम चलाई। लघु फिल्म के लिए पटकथा लेखन भी किया। भारतीय भाषाओं के साथ अंग्रेजी, जर्मन, रूसी भाषा में उनकी कविता के अनुवाद हुए हैं। राजेश जोशी के चार कविता संग्रह एक दिन बोलेंगे पेड़, मिट्टी का चेहरा, नेपथ्य में हंसी और पंक्तियों के बीच है। कहानी संग्रह में सोमवार और अन्य कहानियों में कपिल का पेड़, तीन नाटक, अच्छे आदमी, जादू जंगल शामिल हैं। उन्हें शमशेर सम्मान, पहल सम्मान, मध्य प्रदेश सरकार का शिखर सम्मान और माखनलाल चतुर्वेदी सम्मान के साथ केंद्रीय साहित्य अकादमी के पुरस्कार से सम्मानित किया गया। पुरानी चीज़ों के पक्ष में प्रस्तुत काव्य में कवि आधुनिक भागदौड़, नई नई वैज्ञानिक उपलब्धियों तथा क्रूरता के माहौल में प्राचीन मान्यताएं, प्राचीन वस्तुएं तथा प्राचीन जीवन दर्शन अपना अलग और शाश्वत महत्व रखते हैं। इस कविता में मनुष्यता को बचाए रखने का प्रबल संघर्ष परिलक्षित होता है। अब हम काव्य की एक एक पंक्ति को पढ़ेंगे और समझेंगे। कितनी ही बदल जाए यह दुनिया, काम आती रहती है लोगों के कुछ पुरानी चीज़ें हर वक्त। यह दुनिया परिवर्तनशील है। दुनिया में नित नए परिवर्तन होते रहते हैं। लोग नई नई चीज़ों को शौक से अपनाते भी हैं, पर पुरानी और अच्छी चीज़ों को वे त्याग नहीं देते। पुरानी चीज़ें आधुनिक युग में भी हमेशा लोगों के काम आती रहती हैं। नानी की कहानियाँ और दादी के घरेलू इलाज के नुस्खे। नानी की कहानियाँ यानी ज्ञानप्रद कहानियाँ और दादी के इलाज के घरेलू नुस्खे न कभी पुराने हुए हैं, न कभी पुराने होंगे। वे हर युग में लोगों के काम आते रहेंगे। काम आते रहते हैं जैसे सदियों पुराने पहाड़ और प्राचीन। इसी तरह सदियों पुराने पर्वत और उनके किनारे बसी रची प्राचीन सभ्यता भी कभी नष्ट नहीं हो सकती। और स्मृतियाँ उनके किनारे बसी सभ्यताओं की, उसकी याद लोगों को हमेशा रहेगी और वह हर युग में उनके काम आती रहेगी। कंप्यूटर और सैटेलाइट के इस युग में भी दुनिया की हजारों सड़कों पर दौड़ती रहती है हमारी पुरानी साइकिलें। आधुनिक युग कंप्यूटर और सैटेलाइट का युग है। अधिकांश कार्य आज इन दोनों के सहयोग से संपन्न हो रहे हैं। इसके बावजूद कुछ पुरानी चीज़ों की अहमियत आज भी पहल जैसी है। उदाहरण के रूप में साइकिल। साइकिल भले ही पुराने युग की हो, पर आज भी वह बिना खर्च की सवारी है। वह हजारों सड़कों पर दौड़ने वाला लोगों का मनपसंद वाहन है। सच एक प्राचीन चीज है और हालाँकि झूठ भी, और वक्त पर दोनों ही काम आते हैं आदमी के। इतना ही नहीं, सच बोलना पहले भी अच्छा माना जाता था, इसके साथ ही झूठ भी सच जितना ही पुराना है। नए जमाने में भी ये दोनों अपने प्राचीन रूप में प्रचलित है और समय समय आज भी ये वक्त आने पर लोगों के काम आते हैं। सारे बहस मुबाहिसों के बावजूद इतना तो तय है, बनिस्बत हिंसा के एक सादा सरल जीवन ज़्यादा काम आता है लोगों के। यहाँ पर कवि कह रहे हैं, सादा और सरल जीवन प्राचीन सभ्यता की देन रहा है, उसका अस्तित्व आज भी उसी तरह विद्यमान है। यदि आधुनिक युग के हिंसा प्रधान वातावरण से उसकी तुलना की जाए तो सादा सरल जीवन लोगों के ज़्यादा काम आता है। हत्यारों का शोर इसलिए ज़्यादा कि वे ज़्यादा संगठित है। अर्थात क्रूरता और विनम्रता में से विनम्रता श्रेष्ठ है, यह बात हर व्यक्ति स्वीकार करता है, पर हिंसा का शोर अधिक है। ऐसा इसलिए है कि हत्यारे अधिक संगठित होते हैं। दूब कम शोर मचाती है वृक्षों से।
विनम्रता कोई कायरता नहीं। विनम्रता में शोर के लिए कोई स्थान नहीं होता। शोर का प्रवेश होने पर विनम्रता नहीं रहती। यह बात कवि वृक्ष और दुब के माध्यम से समझाते हुए कहते हैं कि तनकर खड़े हुए वृक्ष हवा लगने पर बहुत शोर मचाते हैं, पर लोचदार दुब हवा लगने पर कभी शोर नहीं मचाती। विनम्रता व्यक्ति का भूषण है, इसे कायरता नहीं कहा जा सकता। नई नई मूर्खताओं के बावजूद बची रहती हैं पुरानी समझदारियाँ। अर्थात नए जमाने की तरह तरह की मूर्खताओं के बावजूद पुरानी समझदारी हमेशा बची रहती है। स्मृतियों में बची रहती हैं थोड़ी सी टीस और थोड़ी सी मिठास, अर्थात वह लोगों के काम आती हैं, यादों में शेष रह जाती हैं थोड़ी थोड़ी खट्टी मीठी बातें। यहाँ पर यह काव्य पूर्ण होता है। आभार।